Today we will revise chapter five the fundamental unit of life. कि फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ क्या होती है? The cell is the basic unit of life. Unit mean होता है इकाई, बेसिक, बेस क्या है हमारी लाइफ का, कि हमारी जो बेसिक यूनिट है लाइफ की वो है सेल। जिस प्रकार एक बिल्डिंग के निर्माण के लिए जो बेसिक यूनिट है वो ब्रिक होती है, उसी प्रकार सेल से ही हमारी बॉडी का निर्माण होता है। जब से एक, एक से एक से अधिक cell join together to make the tissue. अब बात होती है कि सेल्स की खोज किसने की थी, सेल्स की स्ट्रक्चर कैसी होती है। तो इन 1665 मीन्स, सोलह सौ पैंसठ में एक रॉबर्ट हुक ने, जो उन्होंने अपने खुद से ही माइक्रोस्कोप बनाया था, उसमें thin slice of cork like जैसी डिजाइन को उन्होंने कहा था सेल्स। जब उन्होंने माइक्रोस्कोप में देखा तो उन्होंने देखा कि जो हनीकॉम्ब, जो मधुमक्खी के छत्ते जैसी संरचना को उन्होंने सेल्स कहा। उन्होंने कहा cells. A cells is regarded as a fundamental unit of life. The fundamental structure and function unit of life which consist of mass protoplast surrounded by the definite membrane, plasma membrane. The plant cell has an extra envelope cells, the cell wall. कि जो प्लांट सेल होती है उसमें एक एडिशनल स्ट्रक्चर होती है जिसे हम बोलते हैं cell wall. In the beginning nineteen century M M Schleiden and Schwann establish the cell theory. जो सेल थ्योरी थी वो किसने दी थी? श्लाइडेन एंड स्वान ने दी थी। अब in German psychologist Rudolf Virchow third principle cell theory he gives phrase omnis cellula e cellula. A cell arise from pre existing cell. जो सेल्स का निर्माण होता है वो प्री एग्जिस्टिंग सेल से ही होता है। मतलब कि जो सेल्स है, जो न्यू सेल्स बनेगी वो सेल्स बनेगी इससे, ओल्ड सेल से न्यू सेल्स का निर्माण होता है। अब सेल्स भी कितने टाइप की होती हैं? टू टाइप्स की होती हैं। सेल्स होती हैं टू टाइप की, यूनिसेलुलर एंड मल्टी सेलुलर। अब मल्टी सेलुलर क्या होते हैं भाई? मल्टी सेलुलर होते हैं जिसमें जिनकी बॉडी में एक से अधिक सेल्स होती हैं, number of cells more than one. और जो यूनिसेलुलर होते हैं वो होते हैं उनकी जो सेल्स बनी होती हैं वो उनका जो पूरी लाइफ साइकिल है वो एक सेल्स पे डिपेंड होता है, उन्हें हम बोलते हैं यूनिसेलुलर। ठीक है, जैसे प्रोटोजोआ होते हैं, बैक्टीरिया, वायरस होते हैं, ये, ये रहते हैं सब यूनिसेलुलर। अब व्हाट, अब बात आती है what is the cell made up of, what is the structural organisation of cell. अब सेल्स क्या होती है? प्लाज्मा मेम्ब्रेन और सेल मेम्ब्रेन जो surrounded by the, this is the outermost covering of the cell that separate that content of the cell from content cells from its external environment. जो क्या रहता है, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को सेपरेट करता है।
अब बात चलती है हमारी सेल वाल। अब सेल वाल क्या होती है? सेल वाल को हम हिंदी में बोलते हैं कोशिका भित्ति। एक एक्स्ट्रा लेयर होती है प्लांट सेल में और एनिमल सेल पे एक एक्स्ट्रा लेयर होती है जिसे हम बोलते हैं सेल वाल। सेल वाल का जो फंक्शन होता है वो क्या है, सो प्रोटेक्ट करती है फ्रॉम द, मतलब कि बाहरी इन्वायरमेंट से उसको प्रोटेक्ट करती है प्लांट्स को। That save the plant from the external hazards, मतलब कि बाहरी आघातों से उसकी क्या करती है, उसको वो सेव करती है। अब सेल्स के अंदर क्या पाया जाता है? न्यूक्लियस भी पाया जाता है, और न्यूक्लियस के अंदर जेनेटिक मटेरियल पाया जाता है, क्रोमोसोम्स भी पाए जाते हैं, डीएनए भी पाए जाते हैं। तो इनका वर्क क्या है? What is the work of DNA? DNA क्या है, जेनेटिक मटेरियल्स क्या होते हैं, इनके क्या-क्या रोल्स रहते हैं। अब क्या, अब बात चलती है nucleus. Nucleus has a double layer nuclear membrane which separate nucleoplasm from the cytoplasm. Nucleoplasm में पाया जाता है, न्यूक्लियस के अंदर पाया जाता है, साइटोप्लाज्म सेल्स के अंदर पाया जाता है और प्रोटोप्लाज्म सेल्स के बाहर पाया जाता है। जो प्रोटोप्लाज्म लेयर जो रहती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन वो सेपरेट करती है, उसको बाहर उनको दोनों को सेपरेट कर देती है। It has pore through which transfer the nuclear membrane and cytoplasm connected. The nucleus contain the chromosomes. अब क्या रहता है इसके अंदर क्रोमोसोम्स भी पाए जाते हैं, न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम्स भी पाए जाते हैं, और chromosomes contain the information of inheritance character from the parents offspring. Chromosome से डीएनए भी पाए जाते हैं। अब क्या आता है, जीन्स भी पाए जाते हैं। और हमारा जो मेन वर्क है, जो हमारे मदर फादर से जो भी कैरेक्टर्स हम में आते हैं वो हमारे मदर फादर से आते हैं, थ्रू डीएनए आते हैं। DNA is the genetic material, जो अनुवांशिक पदार्थ होता है, जो, जो कैरी करता है, जो हमारे मदर फादर के जो भी कैरेक्टर होते हैं वो कैरी करके ट्रांसफर करता है, न्यू, न्यू यंग वंस में ट्रांसफर कर देता है। अब बात चलती है सेल ऑर्गेनल्स। अब उसके अंदर देखो दो टाइप के सेल्स भी होती हैं, प्रोकैरियोटिक सेल्स होती हैं, यूकैरियोटिक सेल्स होती हैं। अब सेल्स के अंदर कौन-कौन से ऑर्गेनल्स पाए जाते हैं? भाई एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पाया जाता है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दो प्रकार का होता है, स्मूथ होता है, एक रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम नेटवर्क होता है membrane bound tubes, intercellular transport, जो मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में बताया था। और स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या हेल्प करता है, वो प्रोटीन में, मतलब कि protein and lipid help including the cell membrane, manufacture of fat molecules और लिपिड्स के लिए। अब बात आती है गोल्जी बॉडीज। गोल्जी बॉडीज क्या आती है? System membrane bound vesicle arrange stock called cistern. Golgi body help the packing product of vesicle, एक तरह से पैकेजिंग का काम करता है। It also help in the formation of lysosome. ये लाइसोसोम के फॉर्मेशन में भी हेल्प करता है। लाइसोसोम्स क्या होते हैं? Lysosomes help in digest of foreign materials, जैसे कि दिखाया हुआ है यहाँ पर ये कि मैंने कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो गया, लाइसोसोम्स हो गए, गोल्गी अपरेटस लाइसोसोम्स क्या करता है, एक तरह से डाइजेशन में हेल्प करता है।
लाइसोसोम डाइजेशन में हेल्प करता है to foreign material and the bond the cell organelles. अब बात चलती है हमारी माइटोकॉन्ड्रिया की। Mitochondria is the power house. Mitochondria को हम पावर हाउस बोलते हैं of the cells as they help in release the energy in the form of ATP. ATP के रूप में एनर्जी रिलीज करता है। उसके पास अपना ही डीएनए पाया जाता है। इनके पास प्लास्टिड और इनके पास अपना ही डीएनए रहता है। Mitochondria are able make the some their own proteins, they have their own DNA. इनके पास अपना ही डीएनए पाया जाता है। बात चलती है प्लास्टिड। प्लास्टिड पाया जाता है मोस्टली इन प्लांट्स। जो क्लोरोप्लास्ट रहता है, क्लोरोफिल रहता है, प्लांट से पाए जाते हैं, जो कि प्लांट्स ग्रीन रहते हैं। इनका काम क्या रहता है, फोटो सिंथेसिस का रहता है। और इनके पास भी अपना ओवन डीएनए एंड राइबोसोम्स रहते हैं। अगर राइबोसोम्स हैं तो ribosomes help in the protein synthesis, इनकी सिंथेसिस में हेल्प करते हैं। Then end point is vacuoles, last point. अब वैक्यूल्स क्या होते हैं? Vacuoles are the storage sacs the plant cell, they have store the sap which provide the turgidity, rigidity to the cell. The cells have store the amino acid, sugar and other organics. Storage sac solid liquid content ये रहते हैं। इन सम फ्रेश वाटर यूनिट और बात चलती है in the unicellular like amoeba, food vacuoles are present in the different stages of digestion. In some fresh water unicellular organism the water and the enter the cell by osmosis. ठीक है, ये आपका फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। एंड जब नेक्स्ट टर्न पे हो, जब नेक्स्ट टर्न पे हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे, और उससे पहले आपका एक टेस्ट होगा।